दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको आपका Future दिखाऊंगा, भविष्य दिखाऊंगा। पंडित पुरोहित जो आपको भविष्य दिखाते हैं झूठा होता है, ज्योतिषी जो दिखाते हैं आपको Future झूठा होता है। मैं जो आपका Future दिखाऊंगा आपको समझ में आ जाएगा आपकी लाइफ में क्या होने वाला है। अगर आप अच्छा भविष्य बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर देखिएगा लास्ट तक। आपका भविष्य किस किस तरीके का भविष्य की बात कर रहा हूं, पैसे का, क्या पैसे को लेके आपकी लाइफ में स्ट्रगल रहने वाली है, परेशान रहोगे, करोड़पति बनोगे या नहीं बनोगे, या धक्के खाओगे, आपका career अच्छा बनने वाला है या बर्बाद होने वाला है, आपकी health कैसे रहने वाली है, आपकी happines का ग्राफ कैसे रहने वाला है, आपके रिलेशनशिप्स कैसे चलेंगे, हस्बैंड वाइफ के बीच में प्यार रहेगा, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के बीच में प्यार रहेगा या झगड़ा होगा। मैं आपको आपका भविष्य दिखाने जा रहा हूं, एक मैजिकल टेक्निक सिखाऊंगा आपको। ट्रस्ट मी, आपको आपका भविष्य नजर आ जाएगा और आपको समझ में आएगा आप अपना भविष्य कैसे खूबसूरत, सुंदर, बढ़िया बना सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको हल्का सा हिंट देता हूं। मैंने कुछ कोर्सेज लॉन्च किए हैं, Money Oriented कोर्सेज हैं ये वाले। Film making, acting, direction, video editing, cinematography, digital marketing में Google ad, Instagram, YouTube, website, still photography, photo editing, ये सब कोर्सेज ऑनलाइन करवा रहे हैं हम लोग बहुत ही नॉमिनल फीस के ऊपर। Zorba The Zen dot in पर जाकर आपको रजिस्टर करना है, फॉर्म भरना है और हमारी टीम आपके टच में आएगी। आप पैसा कमाने की स्किल सीख सकते हैं इनके थ्रू। आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको आपका भविष्य दिखाना शुरू करता हूं। इमेजिन करो मेरे पास कुछ, एक एग्जांपल दूंगा आपको समझ में आएगा। इमेजिन करो आपके पास कुछ फाइल्स हैं, ये फाइल्स हैं और मैं आपसे बोलता हूं आपके पास दो अलमारियां हैं। एक अलमारी जो है वो Future की अलमारी है, एक अलमारी जो है आपकी past की अलमारी है। मैं आपसे बोलता हूं ये वाली जो फाइल है ना, ये past की फाइल्स हैं। इन past की फाइलों को उठा के आपको कहां रख के आना है, past की अलमारी में रखना है। आपने ये फाइलें उठाई और उठाकर गलती से कहां रख दी, Future में रख दी। फाइल उठाई, Future में रख दी। आपका इसको एग्जाम्पल को थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूं। फाइल रखनी थी past में, रख दी कहां पर, Future में। आपका Future इसकी वजह से अंधकार में आ जाता है। एक दो एग्जाम्पल देता हूं, आपको समझ में आएगा मैं क्या बोल रहा हूं। past की फाइल्स को आपने Future में रख दिया है, समझिएगा। मैं अपनी लाइफ का एक इंसिडेंट बताता हूं। मैं अपने स्कूल के अंदर था मैं, और बड़े सारे बच्चे बैठे हुए थे, पांचवी छठी क्लास की बात है। मैं बैठा हुआ था और टीचर ने मुझसे बोला वहां पर कि आपको जाके एक स्पीच देनी है, कुछ लेसन पढ़कर आपको स्टडी करके मतलब बताना है। मैं उठा और जब मैं चल के जाने लगा क्लास के अंदर स्टेज के सामने, मेरी धक धक बढ़ने लग गई, मैं बड़ा घबरा गया, मुझे बड़ी tension हो गई, मैं बड़ा डर गया। मैं स्टेज के सामने आया और जैसे मैंने बोलना शुरू किया, मैंने हकलाना शुरू किया, मैं घबरा गया। मेरी पूरी क्लास के बच्चे हंस रहे थे, बोल रहे क्या है ये पागल, बड़े अजीबो गरीब कमेंट्स, बेवकूफ़, डरपोक, ऐसे कमेंट्स सुनने को मिले। मुझसे बोला नहीं गया। टीचर ने बोला अच्छा जाओ सीट पे जाके बैठ जाओ। मैं सीट पे जाके बैठा और मैं इतना अंदर से मुझे शर्म आई, गिल्ट फीलिंग हुई, बेइज्जती फीलिंग हुई। मैंने दिमाग में डिसाइड किया क्या कि आज के बाद मैं स्टेज पर नहीं जाऊंगा, आज के बाद पब्लिक स्पीकिंग नहीं करूंगा, ऑडियंस के सामने जाता हूं तो बेइज्जती होती है। घटना कब घटी? बचपन में घटी। उसके बाद फिफ्थ क्लास में, सेवन्थ में आया, एट्थ में आया, नाइन्थ में आया, टेंथ में आया। जैसे जैसे क्लासेस बढ़ रही थी उसके बावजूद मुझे जब बोला जाता कि क्लास में स्टेज के ऊपर जाके कुछ बोलना है, मुझे घबराहट हो जाती। फाइल कहाँ की थी? घटना घटी थी past में, पांचवी क्लास में, बट मेरे छठी क्लास में भी future लिखा जा चुका था, सातवीं में भी, आठवीं में भी, कॉलेज में भी। मतलब मेरा पूरा future उस घटना की वजह से पब्लिक स्पीकिंग को लेकर लिखा जा चुका था। मेरी बात समझ में आ रही है आपको? थोड़ा और समझाता हूं। फाइल कहाँ की है? past की है। रखनी कहाँ थी? past में रख दी future में। मतलब मैं आगे कभी स्टेज पे जा ही नहीं पाया। मैंने उसको कैसे ब्रेक किया मैं आपको आगे समझाऊंगा। अगला एग्जांपल देता हूं। हस्बैंड वाइफ है, उनके बीच में झगड़ा हो गया है। मान लो वाइफ ने हस्बैंड का कोई अफेयर पकड़ लिया, अफेयर पकड़ लिया, आज पकड़ा है, अब वो मान लो अफेयर खत्म भी हो गया है। अब वाइफ किस नजर से देखेगी? वाइफ की आंखों पे एक चश्मा चढ़ गया है ब्लू कलर का कि इसका अफेयर चल रहा है। अब हस्बैंड का कोई अफेयर चले या ना चले से मतलब नहीं है। छह महीने बाद भी वाइफ उसी नजर से देखेगी, दस महीने बाद भी, दो साल बाद भी, दस साल बाद भी। अब वो future लिखा जा चुका है हस्बैंड वाइफ का, वाइफ past को कैरी कर रही है। मतलब एक ग्रीन कलर का चश्मा चढ़ गया है, अब उसको उसी कलर से नजर आएगा। घटना घटी थी past में और लिख दिया future, मतलब पूरा आगे का future लिखा जा चुका है। एक एग्जांपल और देता हूं आपको। मैं मैं <clears throat> क्लास के अंदर बैठा था, स्कूल के अंदर ही, मेरे बाल बहुत बड़े हो गए थे। मेरी टीचर ने पकड़ के मेरे को बालों से खींच दिया। स्कूल में, सरकारी स्कूल में पढ़ता था मैं, और इतनी बेइज्जती की तो मेरे मन में एक घटना बैठी कि टीचर सारे खराब होते हैं, बदतमीज होते हैं। और उसके बाद मैंने अपना relationship जो टीचर के साथ था वो क्रिएट कर लिया। तो उसके बाद मैं कभी भी टीचर्स की रिस्पेक्ट नहीं कर पाया। घटना घटी past में, लेकिन future में कभी भी कोई टीचर मिल रहा है तो मैं उसको उसी नज़र से देख रहा हूं। समझ में आ रहा है आपको? थोड़ा सा और आगे बताता हूं। दो दोस्त हैं, उनके बीच में fight हो गई है। मान लो एक सहेली ने दूसरी सहेली को थप्पड़ मार दिया।
अब इसके दिमाग में क्या बैठ गया है कि मुझे इससे बदला लेना है, मुझे इससे भड़ास निकालनी है। क्या इन दोनों के बीच में अब दोस्ती पॉसिबल है? क्योंकि अब दोनों past कैरी कर रहे हैं, इनका future लिखा जा चुका है क्या कि इनके बीच में दोस्ती की पॉसिबिलिटी बहुत कम है। दोस्ती और अगर प्यार लाना है, इसी तरीके से बहुत सारी घटना होती है हस्बैंड वाइफ में, सास बहू में, बाप बेटे के अंदर, बॉस एम्प्लॉय के अंदर कुछ घटना घटती है और उसको हम पकड़ लेते हैं, वही घटना से चश्मा चढ़ जाता है और future लिखा जा चुका होता है। आपको मेरी बात समझ में आ रही है? दोबारा से समझाता हूं। फाइल past की है, दो साल पहले, दस साल पहले घटना घटी थी तो उसको अलमारी में past में रखना था, रख कहां दिया? Future में रख दिया। अब चाहे आपकी पैसे से रिलेटेड हो, कुछ घटनाएं घटी, money से रिलेटेड नेगेटिव बिलीफ्स बन गए हैं, जॉब से रिलेटेड नेगेटिव बिलीफ्स बन गए हैं, मतलब आपका future लिखा जा चुका है, वही past की घटनाएं बार बार रिपीट होंगी। सॉल्यूशन क्या है? अगर आपको साफ सुथरा अच्छा भविष्य बनाना है, सॉल्यूशन क्या है उसका जानना चाहेंगे? Future क्या है? अगर आप अपना अच्छा future बनाना चाहते हैं तो क्या, जैसे आपका सबकॉन्शियस माइंड है, इसके अंदर इतनी सारी घटनाएं बचपन से लेके बड़े होते होते इतनी घटनाएं लिखी जा चुकी हैं। वैसे ही जैसे कि बोर्ड है, व्हाइट बोर्ड है, इस व्हाइट बोर्ड के ऊपर बहुत कुछ लिखा जा चुका है। मान लो ये व्हाइट बोर्ड है, भरा पड़ा है, अब इसके ऊपर क्या कुछ नया फ्रेश स्टार्टिंग की जा सकती है? नहीं की जा सकती। अगर व्हाइट बोर्ड के ऊपर सब भरा हुआ है, भरा हुआ है, तो आप कुछ नहीं कर सकते। करना क्या पड़ेगा? जैसे व्हाइट बोर्ड के ऊपर अगर कुछ लिखना है तो क्या करना पड़ेगा? पहले इसे क्लीन करना पड़ेगा। कैसे क्लीन करना पड़ेगा? ऐसे। अब क्या इसके ऊपर कुछ लिखा जा सकता है? हाँ, लिखा जा सकता है, कुछ भी लिखा जा सकता है फ्रेश तरीके से, फ्रेश स्टार्ट हो सकता है। उसी तरीके से हमें अपना माइंड जो है वो एम्प्टी करना बहुत ज़रूरी है। दुनिया भर का हम जब past कैरी करते हैं, वो सिर्फ past ही बर्बाद नहीं करता है हमारा, हमारा future भी बर्बाद कर देता है। आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी किस चीज़ की, कि आपका व्हाइट बोर्ड जैसे ये क्लीन हुआ ना, वैसे आपको अपना दिमाग को क्लीन करना सीखना पड़ेगा। एम्प्टी योर माइंड। मेरी बात समझ में आ गई कितना इंपॉर्टेंट है? पैसा, relationship, health, हर चीज के बारे में आपका माइंड भर चुका है। प्री कंसीव्ड नोशंस, नेगेटिविटी, और नेगेटिविटी विचारों में नहीं है, इमोशंस के थ्रू पूरी बॉडी में भी फैल चुकी है। अगर आप अच्छा भविष्य बनाना चाहते हैं तो क्या करना पड़ेगा? Empty your mind.
क्या करना पड़ेगा? एम्प्टी योर माइंड। और ये पॉसिबिलिटी किससे आती है? एम्प्टी योर माइंड से। मेडिटेशन जब हम लोग करते हैं, धीरे धीरे विचार शांत होते हैं, हमारी बॉडी के अंदर जो गांठें हैं वो कम होती चली जाती हैं। मैं आपको सजेस्ट करूंगा मेरी मेडिटेशन की प्लेलिस्ट पर जाइए, वहाँ पर बहुत सारी वीडियोस दे रखी हैं, गाइडेड मेडिटेशन की हैं और नॉर्मल मेडिटेशन की टेक्निक सिखा रखी हैं। अगर आप अच्छा भविष्य चाहते हैं, एम्प्टी करना सीखिए माइंड को, आपके relationship में भी खूबसूरती आ जाएगी, आपकी लाइफ में भी खूबसूरती आ जाएगी। ये मेरी बात अगर समझ में आई है तो फैमिली फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए। बहुत गहरी साइंस सिखाई है आपको मैंने। Thank you very much. अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर दीजिए।